दोस्तों, टीवी इंडस्ट्री में आज तक हमें कई ऐसे टीवी सीरिल्स देखने को मिले हैं, जिसमें मुख्य किरदार एक यंगस्ट कलाकारने नहीं, बलकि एक बाल कलाकारने निभाया है। और उन्ही सीरियल में से एक सीरियल था पहरेदार पिया की जो टीवी चैनल सोनी पर प्रसारित किया जाता था ये सीरियल साल 2017 में शुरू हुआ था हालकि ये सीरियल कुछ जादा दिनों तक दर्शिकों को एंटर्टेन्मेंट की माला में पिरोकर नहीं रख पाया था लेकिन इसके बावजूद भी सीरियल में राजकुमार रतनमान सिंग का बाल करदार निभाने वाले अभिनेता ने अपने दमदार अदाकारी से लाखों करोडों लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित किया था और खूद तारिफे बटोरी थी लेकिन रतनमान सिंग का किरदार निभाने वाले ये बाल कलाकार आज कहा हैं, क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं अगर आप भी इन सबी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें और साथ ही टीव इंडस्री के सलोग प्रिया धारवाहिक क के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें ज़िस तैलेंटेड चॉल्ड एक्टर के एक्टिंग करियर की तो इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरवात सीरियल पहरेदार पिया किसे की थी जहाँ इन्होंने राजकुमार रतनमान सिंग की मुख्य भूमिका निभाई थी जिनके ऑपोजिट अबनेत्री तेजस्वी प्रकाश को अबने करते हुए देखा गया था हालकि इस सीरियल में एक ऐसी के मिस्ट्री को दिखाया गया था जिसका कोई मेल ही नहीं था लेकिन इसके बावजूद भी दस साल के बन गए थे साल 2017 में टीवी पर प्रिसारित हुआ शो पहरेदार पिया की मेरा तनमान सिंग का बाल करदार निभाने वाले अभिनेता का रियल नेम अफ्वान खान है जिनका जन साल 2007 को मुंबई में हुआ था और यहीं से इन्हों ने अपनी शुरुवाती पढ़ाई कम्प का रवाहिक में अभने करते हुए नहीं देखा गया था अज इस सीरियल को खत्म हुए लगबग तीन साल कंप्लीट होने वाले हैं और इन तीन सालों में बाल कलाकार अफ्वान खान भी काफी जादा बदल गये हैं आज इन्होंने अपने 13 साल की उम्र कंप्लीट कर ली है और पहले से काफी जादा स्मार्ट नजर आते हैं आज भी इनके चेहरे से वही मासूम में जलकती है जो हमें सीरियल पहरेदार पियाकी में देखने को मिली थी ताथ ही आज भी इनके फेस में पहले की तरह ही सिगनेशर स्माइल बरकरार है हारा कि अब ये पहले से काफी ज दुनिया से लंबा ब्रेक ले लिया है हाला कि खबरे हैं कि पढ़ाई खत्न होते ही ये एक्टिंग की दुनिया में दोबारा वापसी जरूर करेंगे तो दोस्तों कि आप भी चाइल एक्टर अफ़ान खान की सिगनेचर स्माइल के दिवाने थे या नहीं आप हमें अपनी र पुले